आज मैं लाई हूँ मूली के अचार की इंस्टेंट वाली रेसिपी। इंस्टेंट ही इस मूली के अचार को आप बना सकते हैं और खा सकते हैं। बहुत ही झटपट से बन जाता है और बहुत आसान रेसिपी है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो सर्दियों का मौसम आ चुका है तरह तरह के अचार बनाते हैं। तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ इंस्टेंट मूली का अचार। तो चलिए फिर बताती हूँ किस तरीके से इस अचार को बनाया जाता है। तो सबसे पहले इसके लिए मैंने मीडियम साइज़ की दो मूली ली है, ना ही ज़्यादा मोटी ली है, ना ही एकदम पतली वाली ली है। मीडियम साइज़ की जो मूलियाँ होती हैं वो ली है। उसके बाद में क्या है, हमें सबसे पहले इस मूली का छिलका उतार लेना है। देखिए इस तरीके से। तो दोनों की दोनों मूलियों का जो है पहले छिलका उतार लेंगे, ये देखिए, और उसके बाद में जो है इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो पहले सारा का सारा छिलका उतार लेते हैं मूली का। तो दोनों मूली का जो है छिलका मैंने उतार लिया है। अब कॉर्नर से कट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से दोनों कॉर्नर से जो है कट कर लेंगे, नीचे से भी ऊपर से दोनों मूली को कट कर लेंगे। और उसके बाद में इसको वॉश करेंगे और वॉश करने के बाद में क्या है, अच्छे से इसको कपड़े से, सूखे कपड़े से पोंछ लेना है। पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, तो इसलिए सूखे कपड़े से जो है इसको पोंछ लेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने मूली के कॉर्नर्स कट कर लिए हैं और उसके बाद में कपड़े से पोंछ लिया है वॉश करने के बाद। अब इसे कट करा है तो देख सकते हैं आपकी मैंने इसको दो दो इंच की मोटाई में इस तरीके से गोल गोल कट करा है, देख सकते हैं इस तरीके से जो है सारी की सारी मूली को कट कर लेना है पहले और उसके बाद में हम इसको फिर से कट करेंगे। तो एक टुकड़ा लेंगे मूली का, देखिए इस तरीके से, और बीच में से कट करेंगे और एक मूली के तीन टुकड़े हम इसके और कर लेंगे, देखिए इस तरीके से। तो पहले हमने इसको बीच में से कट करा और आधा आधा इंच की मोटाई में देखिए इस तरीके से कट कर लिया है। देखिए आप देख सकते हैं कैसे कर रही हूँ। तो ऐसे ही हम सारी की सारी मूली कट करके एक साफ़ प्लेट में जो है हमें रखना है। साफ़ प्लेट में इसको रखेंगे, ये देखिए। तो इस तरीके से जो है मैंने सारी की सारी मूली कट कर ली है। अब इसको मैं एक से दो घंटे के लिए धूप में सुखाऊंगी। ज़्यादा देर के लिए हम इसको नहीं सुखाएंगे, सिर्फ एक से दो घंटे के लिए धूप में सुखाएंगे। तो ये देखिए दो घंटे मैंने इसको धूप में सुखाया है और जो थोड़ा सा इसका पानी था, मॉइस्चर था, वो एकदम ड्राई हो चुकी है। ये इसमें पानी नहीं रहना चाहिए, पर एकदम हमें ज़्यादा भी इसको नहीं सुखाना। तो दो घंटे के लिए बस धूप में सुखाएंगे। अब इसका मसाला तैयार करते हैं। तो उसके लिए मैंने पैन रख दिया है गैस पर। इसमें डाला है मैंने डेढ़ चम्मच सौंफ डाली है, डेढ़ चम्मच ही डाले हैं सरसों के दाने, काली वाली सरसों के दाने डाले हैं, ये डाल देंगे। आधा छोटे चम्मच डाला है हमने मेथी दाना, ये डाल देते हैं। और पंद्रह से बीस हमने डाले हैं इसमें साबुत काली मिर्च। बस यही मसाले हम जो है इसके लिए यूज़ करेंगे। और डालेंगे हम धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, वो सब भी डालेंगे, पर खड़े मसाले में हमें सिर्फ यही मसाले इसमें डालना है। ये देखिए अच्छे से भून लेंगे जब तक इसमें मसालों में खुशबू आने लग जाएगी तब तक, या दो से तीन मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पे जो है मैंने इसको भूना है। ये देखिए मसाले जो है हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। तो इसको ठंडा होने पे दरदरा सा हम मिक्सी में पीस लेंगे। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा उसके बाद में दरदरा इसको पीस लेना है। अब उसी पैन में मैंने दो बड़े चम्मच डाला है धनिया पाउडर, और धनिया को हमें तब तक भूनना है एक से दो मिनट के लिए।
जबकि धनिया में खुशबू सी नहीं आने लग जाती, ताकि जब अचार में इसको यूज़ करें तो धनिया में कच्चापन ना लगे हमें, तो बस खुशबू आने लग जाएगी। गैस को बंद कर देंगे और इसे दूसरे बर्तन में रख देंगे। और अब दोबारा से पैन रखेंगे। अब इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच डाला है मैंने सरसों का तेल। तेल को हम जब तक पकाएंगे जब तक थोड़ा सा तेल में धुआं आने लग जाएगा और उसके बाद जो है ठंडा कर लेंगे। तो तेल में से धुआं आने लगा है तो इसको निकाल लेते हैं और ठंडा होने देंगे। जब तेल ठंडा हो जाएगा तो अचार बनाना शुरू करेंगे। तो ये मैंने पाउडर बना लिया था सौंफ और सरसों का, वो हम इसमें डाल देंगे। तो देख सकते हैं आप दरदरा सा बनाया, एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाया है। उसके बाद में धनिया पाउडर डालेंगे इसमें, आधा छोटे चम्मच हम डाल देंगे इसमें हल्दी पाउडर, ये डाल देते हैं। आधा छोटे चम्मच हम डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर, ये अपनी आप तीखापन अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और आधा छोटे चम्मच हम डालेंगे इसमें कश्मीरी लाल मिर्च, ताकि इसका कलर भी बहुत अच्छा है। आधा चम्मच डालेंगे मैंगो पाउडर, अमचूर पाउडर जो होता है, और एक चम्मच हम डालेंगे इसमें नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब दो चम्मच बड़े चम्मच हम डालेंगे इसमें तेल, सरसों का तेल जो हमने गर्म करा था वो हम इसमें डाल देते हैं और पहले मिलाएंगे। अगर लगेगा कि तेल की ज़रूरत है तो हम डालेंगे, वरना रहने देंगे, क्योंकि इसमें ज़्यादा तेल का यूज़ भी नहीं होता है, तो इसलिए हम पहले कम ही तेल डालेंगे। तो अच्छे से देखिए मिक्स करा है, तो ये मिक्स हो चुका है। तो बचा हुआ तेल हमने नहीं डाला, दो बड़े चम्मच ही हमने तेल इसमें यूज़ करा है। उसके बाद में हमने डाला है एक चम्मच इसमें विनेगर, सफ़ेद वाला वाइट वाला सिरका जो होता है खाने वाला, वो हमने इसमें डाला है। इससे बहुत ही अच्छा खट्टा टेस्ट आता है इसमें अचार में। और ये हमारा इंस्टेंट वाला muli ka achar सुपर टेस्टी वाला तैयार हो चुका है। एक साफ जार में इसको रखेंगे। मैंने जार में थोड़ा सा सरसों का तेल डाला है पहले, उसके बाद में इसको डाल दिया है। एक से दो चम्मच के करीब तेल डाला है। और देखिए इसमें डालेंगे और आप इंस्टेंटली इसको खा सकते हैं। अचार को बहुत ही झटपट से बनने वाला और झटपट से खाने वाला अचार है। तो अगर आपने कभी muli ka achar इस तरीके से नहीं ट्राई करा है तो मस्ट ट्राई रेसिपी, रेसिपी तो एक बार ज़रूर ट्राई।